नमस्कार मैं हूँ अमित पालित देखिए अमित हमारे साथ हैं पूजा हैं नमस्कार और मौसम अमित करवट बदल रहा है और कोहरा चटने लगा है सर्द हवा के बीच दिन में खिली खिली धूब गर्माहट का ऐसास भी कराने लगा है और ऐसे में अब होगा ये कि हफते दस दिन में लोग मोटे मोटे स्वेटर जैकेट्स पैक करेंगे और टी शिर्ट और स्लीवलेस शिर्ट्स में अपने अपनी बॉडी फ्लॉंट करते हो नजर आएंगे बात तो बिल्कुल ठीक कही आपने लेकिन उनका क्या होगा जिटोंने पूरी सर्दी खा खा कर पूजय अपने शरीर को बेढोल बना लिया और उनकी फिटनेस भी खत्म हो गई अमित उनको तो अपना मोटा पा छिपाने का बड़ा टेंशन होगा और कैसे ये छिपेगा मोटा पेट उसका डर भी सताने लग रहा होगा बिल्कुल जोचना पोल खुलने का डर तो लोगों को सता रहा होगा लेकिन हम है ना उनकी मदद के लिए गबराने की कोई बात नहीं है अगर आप चाहते हैं कि सर्दी खत्म होते होते आपका फिगर ट्रैक पर आ जाए फिटनेस भी पहले जैसी हो तो आज से ही हमारे साथ अपने मिशन की शुरुआत कर दीजिए बिल्कुल और इसके लिए क्या करना होगा इसके लिए सबसे पहले कुछ फिटनेस टेस्ट करने की जरुआता है तो पहला है कि बैलन्स टेस्ट करते हैं कम से कम पैंतालीस सेकेंड तक एक पैर पर घड़ा हूँ यानि की कुछ इस तरीके से अब मैं शूस के साथ ही कर रहा हूँ ठीक है अच्छा आप पैंतालीस सेकेंड आप गिनना शुरू करना पड़ा है किसे को मेरे लिए थोड़ी दिक्कत है अब बात कर लेते हैं मोबिलिटी टेस्ट की मोबिलिटी भी शरीर में होना बहुत जरूरी है तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग अपनी मैट में सीधे खड़े हो जाए जैसे मैं ऐसे खड़ी हूँ अब जब आप स्टैंडिंग पॉस्चर में होंगे तो अपने लेग को क्रॉस कर लिजी ऐसे आप जिस भी पॉजीशन में कंफिटेबल हैं चाहें आप राइट लग आँगे कर लिजए चाहें लेफ्ट लग आगे कर लिजे उसके बाद धीरे से आपको आराम से डालंस बनाते हुए नीचे बैठना है और उसके बाद बैठे नहीं रहना है ऐसे ही धीरे से आराम से उपर भी खड़े होना है आप चाहें तो दो बार और अगर बहुत ज़्यादा कमफटेबल है तो बांच बार भी कर सकते हैं मुझे लगता है दस बार भी हो जाएगा वैसे ही अवरेज भी अच्छा है अगर दस मिनिट में एक मील भागना है मतलब सवा किलोमीटर उससे सबसे ही अवरेज अच्छा है एक नॉम्मल यूमिन बींग के लिए अगर आप एक मील दौर लेते हैं यानि की करीब सवा किलोमीटर आप बता रही है अगर दस मिनिट में मुझे लगता है कि बहुत है और इसमें अगर आप नॉर्मल स्पेस भी रखते हैं जो हम बोलते हैं आप अगर ब्रिस वाकिंग करते हैं तो भी आप पहुंच जाएंगे और चिन अप्स पुल अप्स कर लेंगे तो वो सोने पे सुहागा इसके लिए आपको 30 सेकेंड तक लटकना होगा और इन चारों टेस्स से होगा यह कि सबसे पहले आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको अपनी फिटनेस का लेवल समझना होगा तभी आप आगे की टार्डगेट को एचीव कर पाएंगे कि क्या आपने रखा है और कल स्वामी जी ने बहुत अच्छी बात कही थी कि यह सब तभी करने हैं जब आपका शरीर इन सारी एक्सराइजस को स्पेशली यह जो ग्रिप टेस्ट है इनको करने के लिए तयार है वरना इंजिरी हो सकती है और देखे योग गुरु स्वामी रामदेव भी दिखाई दे रहे हैं योग अभ्यास प्राणायाम और डाइट प्लान को फॉलो करना होगा जो तसना यह भी बहुत सरूरी है और स्वामी जी अक्सर कहते हैं और दस दिन के अंदर अगर आप यह सब कुछ करते हैं तो आसानी से दस किलो फैट बर्न कर सकते हैं और एक बार वजन घट गया तो समझेए और फिर धीले धीले कप्डे पहन कर वजन चुपाने की नौबत नहीं आएगी तो चलिए सीधा रुक करते हैं योग गुरु के विटलेस मंत से मोटापे को खतम करने के लिए स्वामी जी बहुत बहुत प्रणाम आपका बहुत स्वागत है स्वामी जी प्रणाम अभी भी बहुत सारे लोगों के पास वक्त है अपना मोटापा कंडर में के लिए अब देखो यह कितना ही छुपा ले कैसी छुपेगा कितना है 140 140 140 बढ़ा कैसी यह राज बताओ कुछ लोग अंडर वेट है ना वो जानना चाहते हैं कैसे जब तक 25-26 साल तक अपने बाबा का हाथ था उसके बाद बे लगाम हो गया कुछ भाया बे लगाम हो गया पहले बाबा का है ता बाबा का हथ सर पर रखवा ले बाबा का ही लिया 23 साल वजन 150 अब देखो एक तो मेरा पेट देख लिए पूरा हट जाएगा बेटा बेटा तो कई के लोड़ा करा है यह बर्गर फीजा कोल ट्रिंग यह वो कुछ जाद खाया कि मीठा जादानी तो बंदी है कि गर में शुगर है बड़ा कैसे चार-पान साल पेले हर्मोन मेरे से तो दो दिन में दो किलो तो घटा लिया रोज एक एक किलो घटाएगा स्वामी जी ओम मेरा अच्छली हरनिया को ऑपरेशन हुआ था नाभी का जिम में एक्क्साइज करते वे हरनिया बाहर आगा थी कोई भी वजन उठाएं कुछ भी एक्साइज करें सावधानी प आपने कितना कंजा था पांच कीलो उठाएं कम करा कि दुन थे फिर अण बढ़ाई तो मेरा 26 था अब 39-30 का अधिवान कृण कर लिया टो वरिशाओर भार वावा तरह तरह कल भागा तरव जी था और तो ने तो स्वामी जी मेरा तीन किलो बजन कम हुआ पांच दिन में द भाइब टीन दिन में पांच दिन में तीन कीलो और तो नहीं कितना कम किया वही एक तो जहा है किसी को दोडने को मिल जाये तो बहुत अच्छी बात थाने तो खड़े खड़े ऐसे दोड़ एक और एक यह तो इसे पूरे शरीर में और जाये अजाएगी और फिर ये ऐसे चलो करो ऐसे और फिर बस्ती करनी है कुंजर करना है दंड बस्ती करनी है वस्तर धोती करनी है शुद्धी करन संक प्रक्षालन करना है ये बड़ी जवर्दस दीजे अब देखो एक तो ये नली ऐसे लगा दी नली से पानी निकल रहा है और नली से ऐसे निक के लगा दी हो सवामी जी जैसे पानी निकल रहा है ऐसे शरीर से फैंट निकालना है यह कुंजर से डर रहा था हमारा बच्छा अब तो स्वेटर उत्रेगा अब जब स्वेटर उत्रेगा तो आपका पूरा का पूरा जो सर्फेस एरिया ची तरह से नजर आएगा सूपर एरि हमने पूरी ले लिए और एक तो यह करना है सो बार कितनी बार तो आज का शब्द है पूर्शार्थ की पराकाष्था अमीजी जोसना जी पूजा जी क्या बोलो पूर्शार्थ की 100 बार तो यह करना है फिर सो बार ये करो, देखो ये, सो बार, पुर्शार्थ की पराकाश्ठा, सो बार से लेके 500 बार तक करो, और कितना कम हो जाएगा, एक दिन में 2 किलो, 500 बार करना है, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, करो, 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 अभी तो इसका, कर, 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 क्या नाम बेटा अक्षत का जो है, हार्मोनल इंबैलेस के कांड से बढ़ा था, कोई बार तने, बेटा, अब जो बढ़ गया, तो बढ़ गया, कहले धीरे-धीरे, बाद में तेजी से हो जाएगा, ऐसे, ये, सो, दो, सो, पांसो बार तक करवाते हम ऐसे, ये, ऐसे, ऐसे, अब देखो, इस किरे बता रहे हैं, ऐसे ही, अब किसी के, आगे पीछे, ये, दोनों, दोनों बड़े वे न, दोनों फ्लैट हो जाएगे, ये, ये, ये भी सो, दोसो, पांसो बार तक कर सकते हैं, पहले दिन, पचीस-पचीस के चार राउंड करना, फिर रोज पचीस-पचीस बढ़ाते ज तो थी, दो जांको जाओ, और पाम साथ दिन में पांस, पांसो बार करने अलग जाओगे, फिर अब देखो, किसी के हात बहुत भारी हो जाते है, तो हातों को ऐसे-इसे करगा, पूरे भ毒 से, और लंबे स्वासों के साथ, लंबा इस इस इस, इसSt अब हाथ भी पूरे नहीं घुम रहे पूरे कंदे दाम हो गए यह ऐसे तो यह जो हाथ बढ़ जाते नो उससे अब टांग में बचन बढ़ गया तो फिर टांग घुमाओ पेट में जहां बढ़ा हुआ है वहीं गती पैदा करो शक्ति पैदा हो जाएगी देखो आप देखो यह बढ़ा हुआ है टमी यह पेट मेरे को जिसका पेट मोटा होता है न उस पर बहुत दया आती है है मैं भगवान जी से कहता हूँ भगवान या तो इसका पेट कम कर दे या इसको जल्दी उठा ले बढ़ा जी ना भी उठावाओ बढ़ाओ लगे डर लगजाएगा जो स सो से पांसो बार करना क्या वोला पुर्शार्त की पराकाश्ठा फिर अश्रोगंधा के पत्य खाना यह गोधन अर्क और वेट गोर मेदो हर लेना गोधन अर्क के साथ वेट को दो दो चार जार अब यह तेरों को चार चार खानी बेटा सुबह दो पैर शाम ठीक है सबसे चोटी उमर का तेरों को प्रसाद दिया है और यह गोधन अर्क एई बाबा का बच्च इधर तो यह दो दो गोली तो आम लोगों को खिलाते हैं तेरे अंदर तो वजन की भी तो पराकाश्ठा है यह आधा कप यह पीना इसमें एक गिलास पाने में मिला के और चार चार गो स्वामी जी आपने तो सब को बाढ़ दिया कि किस तरह से वजन कम होगा लेकिन शो के शुरुआत में हम लोगों ने भी कुछ टार्गेट दिये थे जिनका वेट जादा है चार टार्गेट फिक्स किये थे पहला था कि पैर पर खड़ा होना है एक पैर पर खड़ा होना है दूसरा था कि क्रॉस लेक करके बैटना है फिर उठना है तीसरा था कि 10 मिर्ट में एक मिल दोड़ना है और चौता था 30 सेकेंड तक लटकना है तो योगभाज के साथ साथ ये भी बताने की जरूत है लोगों को स्वामी जी की बीच बीच में ये टेस्ट भी करें ताकि बाबा कुछ और जोड़े तो स्वामी जी और भी अच्छा है तो देखो मैं तो ऐसे एक घंटे तक खड़े रहे सकता हूं कितना एक घंटे ऐसे भी और ऐसे भी और अब तो नियु आर्क के टैम्स के और पर भी यही प्रतिमा लगी हुए मेरी कि सारे दुनिया क्ये दोसोर ऋझस के पीछ और क्रोश लेकर कि more quickly कि इथे अब तुम हैसे वैशनली उठोकि कि दिकगद होगी तुमको है विना हाथ लगाए ऐसे ऐसे उठना अबेढ़ना ऐसे उठक़क करने दस बार हैं ऐसे ये और लटकने काम तो हम तो कहीं भी लटक तुम लटको गया तो पेड़ तोड़ो गया उधर लटका तो पेड़ ही टूटेगा तो अब इस टेमिना चाहिए एक बार में दस बार तो ऐसे करो यह तो नॉर्मल स्टेमिना और मैं करता हूँ ऐसे सो बार कितनी बार सो बार जब गुर्कुल मैं पढ़ा करता था तब करता था ऐसे 500 बार कितनी बार यह यह भी होले होले कर लो चाहिए दस बार में तो सब किलियर हो गए हाँ पैर उठा करके करना ऐसे यह और फिर ने तो लेट के कर लो ऐसे यह है ऐसे धीरे-धीरे करके बिना ठके रिदम के साथ दस बार तो बहुत भाई आप यह मामला जचा नहीं हमको धीरे-धीरे दस बार से तो शुरुवात है पत्चीस बार पचास बार सो बार ऐसे देखो इस प्रवाह से स्वास लिया उपर स्वास छोड़ा नीचे यह स्टैमना टेस्ट भी है और इससे पेट पीठ का भी बजन कम ह हो जाएगा और बोरी का स्ट्रेक्शनल बैलेंस बहुत अच्छा होगा चाहीं सुन्दर होगा खूब सूरत होगा आरे अतो बइंदावन बालो भी लेट गया कहां को है भाई जो कोफली चुकार रुटा उठाओ इस वे रूर्श में होते हैं आवे जपान में होती हैं जपान के सज़यम पार प्रत्व रीप्त बीवन, जपान में, रूर्श में जब में प्सकुमें याउड ने इस खार और इसके बाद सब्सक्राइब करना अमीजी जोसना जी सो बार तो फिर देखो बाइसे ट्राइसे पेट पीट पुरा शरीड एकदम परफेक्ट फिर यह जुन का यह पेट लटकता है न बेटा यहां से यह जो तेरा लटक रहा था न तेरा कम से कम 10 किलो इधर 10 किलो इधर लटक रही हैं तो इसके लिए यह कर ये यह यह बहला ऐसे और अनाज नमक मीठा बंद शाक सब्जियां फल ही खाना क्या बोला शाक सब्जियां फल कच्छा इखा सकता है उबाल के भी जूर्द नहीं पालक अबत हुआ है मेथी है धनिया है ऐसे ही रगड़ों क्या दिक्कत है ऐसे ही खाओ पपीता अनार यह बगु इस ठापावाई कल और हम सब यह जानते हैं कि मोट आपे का जो सीधा सीधा रिष्टा है वो खराब खानबान से है आज आप जो योगा भ्यास करवा रहे हैं वो तो हर दिन करने की आस कर उन लोगों को जरूरत है जिनके शरीर में फैट ज्यादा है जो मोटे है लेकिन इस के साथ साथ खाने पीने का खयाल रखना भी बहुत ज़रूरी है आप ही कहते हैं बालंस डाइट रहेगी तो जीवन अच्छा रहेगा तो योगा अभ्यास प्राणायम के साथ साथ डाइट कैसी होनी चाहिए उसमें किन बातों का खयाल रखना चाहिए ये भी समझाए युक्ता हार विहार अस्य युक्त चेश्ट असे करमसु युक्त स्वपनाओ बोधस्य योग भावती दुखा देखो यह इसमें इजी हो जाता है ऐसे कर लेना और बहुत संदर सरीर बनेगा फिर विश्व संदर बन जाओगे विश्व संदरी को तो कहने की जूर्द ही नही लंबे लंबे श्वास अब विश्व संदरी की प्रतियों गिता यह तो बहुत हुई यह विश्व संदर प्रतियों गिता करेंगे हम इंडिया टीवी पर लंबे लंबे श्वास तो क्या क्या करना पड़ेगा जंक फूर्ड फास फूर्ड यह ज्यादा मीठा हाई कैलोरी बंद करनी पड़ेगी लो कैलोरी एंड हाई प्रोटीन हाई प्रोटीन का मत्रब केवल प्रोटीन डाइट ही नहीं कुछ लोग फिर प्रोटीन पाउडरी खाने लगते हैं पूरा कार्बो है टेट और विटामिस नुटिशन्स फल शाक सब्जे सभी बंद कर देते हैं यह य लासन दोनों से हो जाए तो बहुत अच्छी बात है ने तो एक एक से कर लेना और सो से पांसो का टारगेट दे रखा है फिर नास्ते में लोकी का जूस किसका जूस बलो लोकी पेठा कद्दू और खीरा जूस उसमें थोड़ा सा धनिया पुदीना और थोड़ा निमू मिल लेना और गरम पानी में रात को भीगो तो पानी में और सुबह उबाल करके तेज गरम पानी में त्रिफला उसमें थोड़ा हल दिया दक और थोड़ा शहद पतंदली हनी प्योर हनी है वो मिला के पी लेना ऐसे यह अर्दहलासन पैर घुटने सीधे यह आहाहा आनन्द आ अब देखो दस-बीस बार से सुरू करके फिर तो रिलेक्स होना मरकटासन करना फिर तो भस्री का करना कपाल भाति अनुरूम एलूम करना फिर दुवारा लग जाना अब किसी किसी के तो टांगे इतनी मोटी रे एक-एक टांग में एक-एक राम देओं यह बोला बाबा ज तो नास्ते में एक दिन लोखी का एक दिन खीरा का एक दिन करेले का एक दिन टमाटर का जूस पीना एक दिन पाएपल पाएपल वचन बहुत जल्दी घटाता है और जूस क्या पाएपल खाओ ना जूस देखो बाकी सब यह अन्हेल्धी चीजे खाते उससे अच्छा तो मोसमी। पूरा खालो पाए ने पल। अइसे। और ये जो लोग की खीरा करें ला ना इनमें कुछ बसता ही नरा उन में तो फायवर पूरा का पूरा जूसी भाज आता है तो फायवर ना कहना पड़े इसलिए उन को जैसे मैंने अना अनास का बुला हम यह यह फैट कटर का काम करता ऑब था बच्चों बोघ्ट कटर का काम और बाकिन ठेय ना तो फिर उनके सारे nutrition भी गटर में चले जाते हैं तो वो fat guitar अच्छे नहीं होते हैं तो एक एक पहरेशे दोनों पहरेशे अर्धालासन पाद वृद्धासन तो साथ दिन के लिए साथ चीजों का juice या साथ तरे के फल खाना सुबह सुबह अनाज नहीं खाना और दिन में भी रागी बादरा जवारा दी खा सकते हो यह हूँ चाबल टोटली बना चीनी और चीनी बड़े खतरनाख है आज भी मैंने खा था इससे बच्छों और नमक ये तो हड़ियों को भी गला देता है और ये शरीर के अंदर water retention का और फिर स्वामी जी जब वेट बढ़ता है तो मोटापा सबसे पहले पेट पर दिखाई देता है जिसे belly fat कहते हैं लोगों की personality बिगारने में ये सबसे एहम role play करता है और ये सबसे जिद्धी भी होता है स्वामी जी लेकिन बात सिर्फ लुक्स की ही नहीं है पेट पर जमा चर्बी कई बिमारियों की भी वज़ा बनता है तो belly fat कम करने के लिए अलग से एक session करवा देजी तो belly fat के लिए एक अभ्यास ये अर्दहलासन भुजंगासन और सलभासन बता चुके है उल्टे लेट करके चलो फिर से दो रहा देते हैं ऐसे दो तीन पांच दस राउंड करना तो ये अर्दहलासन फिर उल्टे लेट करके एक-एक पैरसे हैं दोनों पैरों से ये सलभासन ये belly fat को कम करेगा ना भी के नीचे वेट लटक जाता है उसको कम करेगा ये और जो दूख कर सके हैं ऐसे पूरे ऐसे पूरा करना ये और फिर ये भी belly fat को भी कम करता है और पूरे श्री में ताकत भी आती है और फिर दो अभ्यास खड़े हो करके ये, करो, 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 कुछ बात बनी, अभी मजासा आया, और मोसम बहुत स्वाहना, सूर्य उदा हो, किने के साथ, साथ पूरा भाग्य उदा हो रहा है, बहुत आनन्द है, पीछे हमारे कभूतर भी, ये भी ऐसे ध्यान से सुन रहे हैं, कि जैसे पेचले जन्म में मेरी योग कलास अटेंड करके ही गए थे, और इस जन्म में भी इसलिए सुन रहे हैं, कि अगला जन्म फिर योगी का ही मिले, ऐसे ये ये तो अभ्यास, ये बेली का फैट कम करने के लिए दो, और फिर दो अभ्यास खड़े हो करके, ये वाले, आगे जोगना धेरे धेरे, और पीछे जोगना ऐसे, ये बेली फैट को कम करेगा है, इसको, ये बेली फैट बड़ा खतान, बड़ा भूंडा भी लगता है, अपना पेट छाथी के नीचे रहना चाहिए, और दाय बाय लटकना नहीं ची, इधार इधार, ये मसंड नहीं पेट में, बिलकुल मसंड नहीं पने चाहिए, लटकना तो बिलकुल ही खराब है, ऐसे, पहले न फैसर में लोग पहनते थे, एक फैंट, फैंट फैंट करके यह गले में तक डालते थे, तो फैंट को छिपाने के लिए होती थी, ये, ये, आमी जी, हूँ तो आज भी चल स्वामी जी फैशन का भी नाम है, ये, ये, और अफिर ये, और अगर आप मोटे हैं तो आप बैगी पेहनी है, जिससे कि आपका फैट छुप जाए, लेकिन स्वामी जी, आपके यहां पर जो एक शक्स आये हुए है, जैसा बता है, उनोंने कि उनके बॉड़ी में फैट इ वजे से ना भिगड़े, देखो, हार्मोनाल इंबेलेज के लिए तो मिटा अनुलों मिलों करो, चलो बैठ जाओ सब, अनुलों मिलों, या हर्मोनल इंबेलेज को दूर करता है, अब जो सुर नमसकार कर सके सुर नमसकार भी बज़्य पेट को कम करने के लिए, ये भी हम द 10 बार से ले करके 100 बार तक करा देते हैं इसमें पूरे शरीर का पूरा सर्माइब भी हो जाता है अब हार्मोन बहस के लिए एक तो अनुलों मिलों कपाल भाती उच जाई वह आगे बताने वाले हैं एक शीर शासन थाई राइड और पीच्यू ट्री ग्लैंड पीनियल ग्लैं सेंटर्ल नर्व सिस्टम पेराफिरल नर्व सिस्टम राइट लैफ्ट व्रैन हाइपोथहलमस सिस्टम ब्रेन के नियूरोंस वहां से हार्मोन्स के गड़वस सबसे ज़्यादा होती है फिर उसका असर फिर जो है हमारे थाइरेड पर थाइरेड का पीच्यूट्री पर असर पढ़ता है इसलिए टी थी टी फॉर और टी असे मापते एक तो यह सीर्शासन हो जाए तो बहुत अच्छी बात है ऐसे ना हो इसलिए थाइरेड भी पूरा ठीक हर्मोन इंबैलेंस भी ठीक और यह अलासन भी है बिना हाथ लगाए भी ऐसे भी हो जाता है और हाथ लगा के भी ऐसे हो जाता है ऐसे और ऐसे यह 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 पिर एक और अप्यास है आजिए ऐसे पादमासन में एसे और पीछे से ऐसे हाथ लगा कि इसे गर्दन मोरती ऐसे कर लिया यह हो गया मत्यासन क्या हुआ मत्यासन बड़ा अच्छा है यह भी बहुत अच्छा है थायराइड के लिए और हार्मोनल इंबेलस के फिरी सिंग भासन चलो एक बार सेर की तरह दाड़ो ऐसे पांच दस बार धाड़ने और पांच मिनट यह उजया करना पांच मिनट नहीं महतर और फिर यह पौइंट बहुत दबाना है यह थायराइड के लिए आथ में भी और दो जगापारिंट यह हाथ में पैर में यह यहां से यह यह यहां से अंगो ठीके नीचे से जो मोटे मोटे एन उनका दूखे गया जोर से दबाओगे वैसे सौमी जी इनका वजन ज्यादा होता है वह तो दाड भी नहीं पाते हैं उनकी आवाज भी तेज निकल निकलती नहीं है बहुत परिशानी है मोटे लोगों की स्वामे जी अब जब जंक फूट की बात कर लेते क्योंकि कहीं न कहीं जंक फूट को न बोलते हैं बड़ा विलन माना जाता है कि जो शरीर में मुटापा आता है फैट आता है सड़ी के मुटाबिक तो इस तरह का खाना ब्रेन और आपके आत के सेल्स के भी बीच नाल में बिगाड़ देता है जिससे दिमाग के जो नियूरॉंस होते हैं वो पेड भरने का पता ही नहीं लगा पाते हैं ऐसे में मुटापा घटाने के साथ साथ पाचन को दुरूस्त करने के स्वामे जी उपाय चाहिए होंगे ताकि ब्रेन से जो कनेक्शन फर्फिक्ट रहे और कम्मुनिकेशन जबदस चलता है खास तोर पर आपकी तरह क्योंकि आपका जो कम्मुनिकेशन है स्वामे जी बच्छा मोठा हो गया तबर 35 सालों से इसे मेंटेन किया हुआ है मेरे मैं जब ऐसे पकड़ता हूँ तो अंगुठा पीछे और अंगुलियों में पूरा पेट तुम्हे तो ऐसे पूरा बात बरनी पड़ेगे गाउं की पैसंबल के बात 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 डारगेट यह होना चाहिए क्या नाम है बाबू मनोज कुमार सिंगल साब सिंगल यह हो जाओ डबल हो अभी और स यह अक्षित अक्षय उर्जा पाओ अपनी भीतर से देखो ऐसे पकड़के देखो कितनी दूरी है तो मैं जासे लगता है कि आप 28-inch की कमर को लागर आप 10-12 गर देते हैं तो रहा हाथ में भी नहीं आरा तो देखो किया चाहती है वैसी हो अगली बात अपने ब्रेन की निरोंस को अच्छा रखना है तो एक चमच घी खाया करो क्या खाना एक चमच खाली पेट खाने के साथ नहीं उस सीधा दिमाग तब पहुंचे गा एक किलो 400 ग्राम का दिमाग 80% अच्छे फैट से बनता और सबसे अच्छा फैट है गायका है और दूस्रा फैट है लड़ाइज जगडा करने वाला तमस बढ़ाने वाला रोक करने वाना आँ इसका थेर है सरसों का तेल तिल का तेल नारियल का तेल एप चमच फ्त या। कोई भी चीजित तिल का तेल बहुत अच्छा है। नारियल का तेल बहुत आचा है खाने में भी तिल का तेल नारियल का तेल घीज ऐसा लगता है खाली पेट और बाकी तेले ही नहीं खाना है उससे दिमाग के नूरों और लंबे स्वांस लेने से और जो आप बता रहे थे ना एक जो है ना लेप्टिल लेवल है लेप्टिल लेवल गडबड होने से फूख बहुत लगती है अच्छा मोटे आदमी खावे तो फिर वजन बढ़ जाए तो फिर तुम क्या खाया करो पैनेपल खाया करो पपया खाया करो सेव खाया करो रणायम करते हो ना तो यह मनोज बोल रहा था बोले जी बाबाजी यहां आके दे कुछ नी रहे खाली काढ भी पिला रहे भूग नहीं लग और घर में जब तक एक-दो किलो रासन ना पेल ले एक उता घटाना एक होता पेलना एक दो किलो रासन ना पेलने तब तक शांती न अधा बंटे तक खाता था यह लाओ लाओ रहता था अब क्या करना अब योग करते ना तो लेप्टिन के लेवल नॉर्मल आ जाता है और खराब हर्मोंस यह प्रोलेक्टिन काटीसोल एक भूग को बढ़ाते हैं और इंडॉर्फिन एक एफ इन जो है यह अच्छे तो हर्मों सेन सेराटोनिन मेलाटोनिन यह हर्मोंस बढ़ जाते हैं है कि चलो प्रनायामी करो और पाचन अच्छा रखने के लिए दो उपाए एक तो पवन मुक्तास है कि एपप्टोसीस गड़बड हो गया ऑटोफेजी माइटोफेजी गड़बड हो गयी मेटावलिजम हो गया पाचन तंत्र में शड़ियंत्र हो गया पाचन तंत्र गड़बड हुआ तो शड़ियंत्र हो जाएगा शरीर में यह बड़ी जरूरी बात है तो पवन मुक्तासन और वह भी कपाल भाती के साथ और वह भी चलित पवन मुक्तासन देखो ऐसे इसे वाला इसमें तो और आने दा जाता है और मोटे मोटे लुड़के गे तो और अच्छे लगेंगे अहम को तो प्रयात्र पूर्वक लुड़कना पड़ता है और जो खुद ना लुड़के तो पतली या बच्छे लुड़का है ऐसे ये ऐसे और फिर ऐसे और ऐसे ये हमारे बच्छे योग में B.A.M.A.C.M.S.E. कर रहे हैं और इनके ग्रहाक देखो ये तुम्हारे ग्रहाक है भलो पड़ाई के बाद पड़ाई के बाद कमाई कैसे होगी तो ये लारा ये लोग ये मनोज सिंगल तुमारी कमाई कराएगा बोले बच्छे हमको घर या के करवा दीजिए तो ऐसे चार पाच लालाओं को पकड़ लिया तो तुम माला माल हो जाओगे एक एक लाला जी दस बीस हजार पर देंगे लाग दो लाग की तनका मिल जाएगी उतनी तो एंकरों को भी नहीं बिलती शुरू में जो टीवी पर बड़े बड़े फेस देखते हो ना मैं तनखा नहीं पूच रहा हूँ अमी जी की और पूजा जोच्छा की तो पीछे से डांट पड़े की अनीता जी की तो स्वेशे पर भी पात कर लेते हैं तो यह तो यह तो पाचन की जो सुर्खियों में बना रहता है जंक फूट स्वामी जी अकसर जब भी मोटापे का जिक्र होता है तो जंक फूट के बिना बात अधूरी रह जाती है और इसी जंक फूट पर एक स्टडी हुई है जिसके मताबिक जंक फूट से पेरेंट्स में बढ़ने वाला मोटापा दियेने के जरिए उनके बच्चों रही बच्चों में भी ट्रांसफर हो सकता है ऐसे में जो पेरेंट्स ओववेट हैं वह ऐसे औरुपाई सखाए अब लापना सकते हैं कि उनकी बच्चों को कम से कम AmmoTapa ने बचाने को काम स्विमार के रूप में ना मेree। तो बापू करीब एक किण्टल का बेटी पर करीब पचास किलो की और एक बेटा और वो भी सतर असी किलो का औरे मैंने का भई ये स्कूटर पर चल कैसे रहें तो मावाप मोटे होते हैं तो ये बच्चों में भी ट्रांसफर हो जाता है तो क्या करें तो एक तो रोज अपने घर में एक नियम मना लें कि वह इस घर में रोज योगा भ्यास होगा प्रणायम होगा और मोटे देखो तुरंत पतले होकर के बच्चे नहीं पैदा कर दो अशर जो है वैसे तो तीन मेहने में आ जाता है हमारे शुक्र तक आ जाता है सुक्र और रच स्पर्म और जिसको बोलते जिसे आयने वाली संततियां तयार होती है तो अपने शरीर को पूरा शुद्ध करो तो फिर चाहें मोटा पाया है किसी को और भी कोई बीमारी है एक सा तक करीब 9 मेहने तक 9 मेहने में स्टैबिलिटी आ जाती है हमारे स्पर्म में ओवम में रसरक्त मास में तास्ति मज्जा शुक्र में है ना तो फिर दिक्कत नहीं होगी शुद्ध करने के लिए क्या करें पंच कर्मा शट कर्मा करें एक तो सुबर सुरज की धूप में युक्ता हार विहार अस्य युक्त चेश्ट से करमसो युक्त स्वपनाओ बोधस्य योगों भाव ते दुखा तो माता पिता अपने आरेने डियेन प्रोटीन पूरे एक एक सेल जीन्स कर्मजोम सुन से बने वाले ओर्गेंस पूरे फिजिकर स्ट्रेक्टर और अपने शा आपको एक घंटे में आधा किलोवेट कम करना है तो एक घंटे लंबा ही स्वास लो चलो बैठो स्वामी जी मोटापा सिर्फ हमारी फिजिकल एक्टिविटी को कम करता है बलकि ब्रेन के फंक्शन को भी स्लो कर देता है बढ़ते वजन का असर दिमाग पर ना पड़े उसके लिए कौन-कौन से प्राणायाम करें जरा एक बार उनका अभ्यास भी करवा दीजिए तो भस्तरी का से तो वेट कम होगा कपाल भाती से फिर यह जमा हो जाता न का लिवार पार किड्नी पार पिनक्यास पर आंतों पार यूट्रेस पर ओवरी पर प्रोस्टेट पर और सब जगह यहां तो गली तो किसी किसी को तो डबल चीन तहियार हो जाते गर्दन भी यू अक्षए अक्षित कंदे को गुमा आतों गई वाती फ्लेक्सिबिलीटी उता है उमर का मैंने बेटा यह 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 भी डेवल तीन भी कपाल भाती से यह यह तो फैट एक से जमाँ होता ने फिर लिवर की किड्नी की डियाबटीज की गैस की कबज की एसीडिटी की पायस की फ लुडायक तो प्रनायाम कर कपाल भाती वाहिये प्रनायाम और योवन योवन गोल्डमने बना रखा है बहतों की शाधी टूटने से बच जाए नहीं और वाकि अधो प्रेमखाली फीजीकल ही नहीं चेलेंक फिजीकली भी तूपिट रहना चाहिये ना चलो ने किए कपाल जी और जो सना जी कर लेंगे अनुलोम में कर रहा हूं ब्रेन के लिए बड़ा जबरतास्त है और ब्रेन के लिए उसे वेट भी कम हो जाएगा और ब्रेन फंक्सन आपके यही जो नुस्के है ना इसी का इंतिजार कहना है दश्रक क्योंकि युगव्यास प्रणायम के बाद आप बारी आते हैं नुसके बताने की लेकिन जब तक आप तैयारे करें नुसके बताने की तब तक हम बताते हैं कि कल किस टॉपिक पर आप बात करेंगे कमजोर मसल्स बिगड़ा लाइफस्टाइल, स्ट्रक्चरल इंबैलेंस का बनना जाए संकट, खराब पाचन, बीपी शुगर, थायरोड की टेंशन, क्या है बोडी को बैलेंस रखने का सोल्यूशन, बोडी फिट, इम्मुनेटी हाई, बैलेंस होगी लाइफ, पूने से य आइडियल AQI वाले शेहर से स्वामी जोड़ेंगे हमारे साथ, एक तो खीरा ना, फड़ा जबरदस्ता है, इसमें थोड़ा सा आमला डाल दिया करें, इसी इक अंदरी, ये आमला, ये आमला थोड़ा सा डाल दिया, और ये खीरा, ये लोकी के साथ साथ ना, इसमें थोड़ा सा धनिया पुदीना, थोड़ा सा नीम्बू डाल दिया, जब आमले का सीजन नहीं होता है, तो नीम्बू आमला और इसको पीते हैं, इसका तो जबरतस्ता टेस्ट है, बहुत सारे उधर वाले इधर ही देख रहे हैं, कि बाबा, क्या हमको ही मिलेगा या अखोड़ा ही पीजाओगे है, खाना नहीं कबसम पीना ही सही मिले कुछ तो देखो ये बड़ा जबरतस्त है, गोंट-गोंट करके पीना चाहिए, बड़ा स्वाधिस्टा है, इसमें अब ये हल्दी, थोड़ा सा एधरक इसके छोटे-छोटे पीसे जैसे काटके रखे है थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा अधरक, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा जीरा, हाँ, आधी चमच जीरा, और एक चमचे मेथी, मेथी को थोड़ा सा दरदरा कूट लें तो जल्दी इसका असर होगा, और दो ग्राम के करीब अजवाइन, और चुट के भर करीब काली और इसमें डालने फिर यह अशोगंधा के पत्ते अशोगंधा ब्रामी संक्पूस भी मिल जाय तो और अच्छा है इसको भी पत्तों को थोड़ा ऐसे तोड़ करके ऐसे डालने और यह पांच से रेकर के 10-15 तक पत्ते डाल सकते हैं चोटे बड़े होते हैं साइज में उसके आप देखो यह जूस सेयार हो गया आजाओ और मोटे मोटो तुमारे लिए मैंने काढ़ा बना दिया है आजा आजाओ पियो पियो जूस मिल रहा है काढ़ा स्वामी जी यह काढ़ा इतना जबरदस्ट है तो भी तो बहुत अच्छा है यह तो काढ़ा है इसमें थोड़ा थोड़ा पीलो यह प्रसाद है बाबाजी का मोटा पा कम करने वाला तो यह बड़ा जबरदस्ता है अब इसको जो पीएगा अब यही काढ़ा ही पीना बाकी तो रिजरू फैट काम आएगा खाना बंद तो महने के लिए 21-22 दिन का उपवास करना है कितनी दिन का 21-22 दिन का अरे मुर्गिया तक कर लेते तो मुर्गियों से भी गई बीते हो क्या फोल्ट्रे फार्मोरों से पूछ के देखा ना किसी से स्वामे जी आपने एंको टास कर दे दिया है तो ये आज का काढ़ा बता आए है ये तो स्वामे जी आज का तो योक का हो गिया अब हम जरा नीूस के टास क्लिस परते हैं और आफसे विदा लेते हैं बहुत-बहुत धने ओन्वाम इस फिर्छ पर्रणांस या हिस् dece झाल, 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 झाल.